हलो दोस्तो कैसे हो आप सब तो स्वागत है आपका हमारी इस नई वीडियो में आज मैं आपके लेकर आया हूँ दो हजार चोविस लेटेस्ट मॉडल HF Deluxe on road क्या price होने वाला है और आपको कितना mileage देने वाली है इसके बारे में पूरी details के साथ में इसमें जानगारी देने वाला हूँ दोस्तो वीडियो को like करके share जरूर कर देना अगर अभी तक चैनल को subscribe ना किया हो तो चैनल को subscribe करके bell icon जरूर प्रेस कर लेना चले करते हैं व वाले टाइम में आप इस बाइक को आकनल पैट्रोल से भी चला सकते हैं इस बाइक की front profile के बारे में अगर बात करें तो इसके front में आपको कुछ इस तरीके से mirror मिल जाते हैं जो कि आपको normal देखने को मिलते हैं इसके front में आपको glass visor भी मिल जाता है यहाँ पर आपको hero का न indicator मिल जाते हैं visor के उपर आपको dual tone color में sticker देखने को मिल जाते हैं कुछ इस तरीके से इसके front में suspension की बात करें जिसकी front profile के अंदर आपको telescoping hydraulic suspension मिल जाते हैं इसके fender के दोनों तरफ आपको reflector देखने को मिल जाते हैं जो night बगेरे के लिए काफी अच्छा features आपको इस bike के अं अगर आप इस bike की किसी भी brake को apply करते हैं दोनों brick एक साथ काम करते हैं तो safety feature के साब से दोस्तों बहुत जबरदस bike है बहुत ही अच्छी bike है बहुत ही अच्छी सिस्टम आपको इस bike के अंदर मिल जाते हैं इस bike के अंदर आपको 130 AM का drum brake मिल जाता है side में आपको hero की branding मिल जात 10-לל frag आऊ है। इस बास कर लेए के लगब चैपशुटी आपको इस बाइक के अंदर मिलगाथी है। अब बात कर लेते हैं इस बाइक के इंजन की तो इस डापकोSch. 7.91 DHP की पावर जनरेडल करता है। 88.5 a.m. का टॉक जनरेट करता है इस बाइक के अंदर आपको टॉटल गेर चार मिल जाते हैं चारो गेर पीछे की तरफ लगते हैं इस बाइक के अंदर आपको कीक स्टार्ट भी मिल जाता है इस बाइक की एवरेज की बात करें तो यहाँ पर आपको HF Deluxe की ब्रांडिंग मिल जाती है इस बाइक की seat height की बात करूँ तो 805 a.m. की seat height आपको इस बाइक के अंदर मिल जाती है और बाइकों के मुकाबले इस बाइक की जो seat है वो आपको काफी comfortable मिल जाती है लंबी भी है और इससे आपको riding quality में आपको एक number देने वाली है इसकी rear profile के अंदर आपको मिल जाती है idle foot race मिल जाते है कुछ इस तरीके के इसकी rear profile के अंदर suspension की बात करूँ तो hydraulic suspension मिल जाते है इसके rear में आपको 130 a.m. का drum brake भी मिल जाता है silencer के ऊपर आपको chrome की plate मिल जाती है इसके rear profile के अंदर आपको 18 inch के tubeless tire मिल जाते है आप बात कर लेते हैं इस bike के back profile की इसकी back profile के अंदर आपको single piece gravel मिल जाती है उस इस तरीके का gloss color finishing के साथ नीचे की तरफ आपको hero की branding मिल जाती है sticker के form में halogen light को इसके carrier profile के अंदर मिल जाती है नीचे की तरफ आपको number plate mount मिल जाता है reflector आपको इस bike के rear profile के अंदर मिल जाता है side में आपको non flexible halogen turn indicator भी मिल जाते है दूसरी तरफ आपको यहाँ पर ladies foot race मिल जाती है आप बात कर लेते हैं इस bike के instrument cluster की तो इसके अंदर आपको analog instrument cluster देखने को मिल जाता है यहाँ पर आपको दो instrument cluster मिलते है side में आपको autometer, speedometer, side turn cut और neutral track engine और light fuel gauge जैसे feature देखने के मिल जाते है single horn आपको इस bike के अंदर मिलने वाला है यहाँ पर आपको passing switch मिल जाता है दूसी दरब आपको यहाँ पर self start का option मिल जाता है उस तो इस bike की top speed की बात करूँ तो 90 km की power के साथ आपको top speed यह दे देती है bike की कीमत की बात करूँ तो मैंने आपको पहले ही बता चुका हूँ 88,500 रुपेज की कीमत होने वाली है तो यह था दोस्तो hero achieve dress model का new version जिसके बारे मैंने आपको पूरी detail के साथ जान कर दे दी है दोस्तो वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो लाइक करके एक प्यारा सा comment कर देना मिलता हूँ next वीडियो में तब तक के लिए जैहिन